नमस्कार दोस्तों, जियोलॉजी लेक्चर सीरीज़ में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हम origin of earth discuss कर रहे थे, जिसमें हम लोग बहुत सारी थ्योरीज को डिस्कस कर रहे थे। तो चलिए उसी बात को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने बात किया था कि बहुत सारे जो प्रपोज्ड हाइपोथेसिस थे, जो origin of planets को समझने के लिए, उसमें दो टाइप्स के थे। एक हमारा इवोल्यूशनरी था और दूसरा हमारा कैटास्ट्रॉफिक था। इवोल्यूशनरी में क्या हुआ था और कैटास्ट्रॉफिक में क्या हुआ था? इवोल्यूशनरी थ्योरी ये बताते हैं कि जो भी प्लैनेट्स थे वो हमारे सन के साथ इवॉल्व हुए थे, और कैटास्ट्रॉफिक थ्योरी ये बताता है कि सन हमारा पहले से बना हुआ था और इसमें कुछ कैटास्ट्रॉफिक इवेंट्स हुए या डिसरप्टिव इवेंट्स हुए, जिसकी वजह से क्या हुआ कि हमारे प्लैनेट्स बाद में बने। ठीक है, तो इसी क्रम में हम लोगों ने क्या किया कि Nebular Hypothesis को पढ़ा था और ये बाकी रह गए थे। तो Nebular Hypothesis में हम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि हम लोगों ने पढ़ा था कि हॉट गैसियस नेबुला था जो कि धीरे धीरे कूल होता गया और फिर वो रोटेट होता गया। रोटेशन के बाद क्या हुआ कि वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ, धीरे धीरे उसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जब ग्रेविटेशनल फोर्स से ज़्यादा हुआ तो रिंग्स बाहर थ्रोन आउट हो गए और फिर बाद में वही कंडें-, कंडेंसेट होके हमारे प्लैनेट्स फॉर्म कर गए। ठीक है, तो आगे चलिए, आज हम लोग planetesimal और gaseous tidal दोनों को एक साथ कवर करेंगे। क्यों? क्योंकि इन दोनों में थोड़ी सी सिमिलैरिटी है। वो क्या है अभी हम लोग आगे देखते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम लोग planetesimal hypothesis की। ये हाइपोथेसिस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कौन, चैम्बरलिन और मुल्टन ने प्रपोज किया था 1904 में, आपकी बांगर की बुक के हिसाब से। ठीक है, तो ये भी एक कैटास्ट्रॉफिक थ्योरी थी। अब ये थ्योरी ये कहती है कि सन हमारा पहले ही बना हुआ था। मान लीजिए ये हमारा सन है, ठीक है, ये पहले ही बना हुआ था और उससे भी कोई लार्ज जो स्टार था वो सन, वो अप्रोच करता हुआ सन के पास आया। ठीक, अब वो सन के पास जब आया तो क्या हुआ कि इसकी वजह से सन में डिसरप्शन हुआ। डिसरप्शन हुआ मतलब इसके गैसियस तो कॉम्पोजिशन का था ही, तो क्या हुआ कि डिसरप्शन हुआ, मतलब उसके शेप थोड़ा डिफॉर्म हुआ, थोड़ा उसके एंगुलर मोमेंटम में मास डाइवर्जन इधर उधर की चीज़ें हुई। ठीक है, तो क्या हुआ कि जब ये और भी क्लोज आता गया, जब ये बड़ा वाला प्लेनेट और क्लोज आया सन के, तो इसमें एक बहुत बड़ा giant mass of gas sun से थ्रोन आउट हो गया, वो बाहर हो गया। जैसे ये वाला मास है, मान लीजिए ये हमारा जाइंट मास है, तो ये सन से थ्रो आउट हो गया। ठीक है, अब फिर उसके बाद क्या हुआ कि ये जो बड़ा वाला स्टार था वो तो मित्रों अपना कोई भी पाथ को फॉलो करता हुआ फिर वो चला गया। ठीक है, वो मान लीजिए इस रूट को फॉलो करता हुआ निकल गया। उसके बाद ये जो गैस गैसेस थे हमारे, जो गैसेस ये कंसोलिडेट हो गए छोटे-छोटे चंक्स में फॉर्म, इन्होंने छोटे-छोटे चंक्स बनाया। अब ये न्यूमरस थे, ठीक है, और बाद में क्या हुआ कि इन्हीं छोटे-छोटे चंक्स को हम लोग planetsimals कहते हैं। और ये planetsimals में क्या किया, क्योंकि ये सन से बने हुए थे, इन पर सन का ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा था, तो ये सन के अराउंड रिवॉल्व करने लगे।
ये planetsimals हमारे सन के अराउंड रिवॉल्व करने लगे, ठीक है। और रिवॉल्व करते करते क्या हुआ कि ये सब आपस में एक दूसरे से टकराए या फिर एक दूसरे से एसिमुलेट हुए, तो इन छोटे छोटे planetsimals ने मिलकर प्लैनेट्स बना दिए। तो बहुत सिंपल भाषा में आप समझ लीजिए कि पहले एक लार्ज स्टार आया सन के पास, उसकी वजह से गैसेस बाहर निकले। अब जब स्टार चला गया तो गैसेस छोटे छोटे टुकड़ों में कंसोलिडेट हुआ, जिसको हम लोग planetsimals बोलते हैं। वो सन के अराउंड रिवॉल्व करते थे। फिर planetsimals हमारे क्या हुए, आपस में कोलाइड किए या फिर ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन की वजह से ये सब प्लैनेट्स बनाए, ठीक है। मित्रों, अब हम बात करते हैं gaseous tidal theory की। ये gaseous tidal ही बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है आपके planetsimals से ही, ठीक है। तो इसमें भी वही हुआ था कि एक लार्ज सन जो था वो हमारे सन के पास अप्रोच किया था, फिर सन से गैसेज जो है वो डिटैच हुए थे। तो यहाँ पर गैसेज मास के बजाय इसको हम लोग gaseous tide बोल देते हैं कि वो डिटैच हुआ था। और उसमें क्या हुआ था कि planetsimals में जो गैसेज थे वो छोटे छोटे planetsimals में कंसोलिडेट हुए थे। यहाँ पर planetsimals के बजाय जो हमारा gaseous tide था, ठीक है, वो द, दस पार्ट में हमारा ब्रेक हो गया। अब दस पार्ट में जो ब्रेक हो गया उसमें से नौ कंसोलिडेट हो गए, प्लैनेट्स बना लिए, ठीक है। यहाँ और जो दसवां कंसोलिडेट नहीं हो पाया तो वो हमारा एस्टेरॉयड बेल्ट्स में था, ठीक है। तो दोनों में बहुत माइनर सा डिफरेंस है, और डिफरेंस है ये कि यहाँ पर planetsimals नहीं बने थे, ठीक है। जो gaseous tidal थे वो सीधे हमारे डायरेक्ट प्लैनेट्स में कंसोलिडेट हुए थे, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा मित्रों। Planetsimals और gaseous tidal theory दोनों हमारे सिमिलर टाइप के थे, ठीक है। और दोनों में जो फ्लॉज थे या दोनों के ड्रॉबैक्स थे वो भी सिमिलर थे। सबसे पहला हम लोग जब बात करते तो वो ये कि हमारा स्पेस इतना वास्ट है, ठीक है, और इसमें दो स्टार्स के इतने क्लोज आ जाएं कि वो दोनों एक दूसरे के मास को डाइवर्ट कर सकें या एक दूसरे से कोलाइड कर सकें, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, ठीक है। और दूसरी बात हमारा फिर ये बोलता है कि सन जब हमारा बना था तो उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा था कि जब भी गैसेज उससे बाहर आएंगे तो वो कंडेंस होने के बजाय क्या हो जाएंगे, वो डिस्पर्स आउट हो जाएंगे स्पेस में। तो उनको कंसोलिडेट होकर प्लैनेट बनाने की पॉसिबिलिटी जो थी वो बहुत ही कम थी। और तीसरा हम लोग जानते हैं कि यह एंगुलर मोमेंटम को प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाता। अब इसमें क्या इशू हो गया कि अगर मान लीजिए कोई लार्ज स्टार था, वो स, ये लार्ज स्टार मान लीजिए ये सन के पास से अप्रोच कर रहा था, ठीक है, तो ये क्या होगा कि जो एंगुलर मोमेंटम देगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा, ठीक है। इसका एंगुलर मोमेंटम लार्ज स्टार का सन से काफ़ी ज़्यादा होगा, तो जो प्लैनेट्स होंगे उनमें भी एंगुलर मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा होगा। बट जब हम लोग ऑब्जर्व करते हैं तो जो सोलर सिस्टम का एंगुलर मोमेंटम है और वो जो इस लार्ज स्टार के द्वारा दिया हुआ एंगुलर मोमेंटम, इन दोनों का कंपैरिजन किया जाए तो उससे काफ़ी कम है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये थ्योरी हमारी फिट नहीं बैठती, तो इस वजह से इसको डिस्कार्ड कर दिया जाता है। तो ये थी हमारी थ्योरीज दोस्तों, बाकी की थ्योरीज को हम अगले लेक्चर्स में कवर करेंगे। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ हमारे वीडियोस को देखते रहिए, इनको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए, ताकि हम और भी ऑसम वीडियोज़ लाने के लिए मोटिवेट होते रहें। Thank you, have a nice day.